नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, international business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. Stock market millionaire की सीरीज में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि हमें long term के लिए इन्वेस्ट करना है। और यहां पर एक प्रश्न उठता है कि माहेश्वरी जी आप बार बार कहते हैं कि हमें long term के लिए इन्वेस्ट करना है, तो इसके पीछे कारण क्या है? फ्रेंड्स ध्यान रखिए, long term में आपको हमेशा गेन होने वाला है, चाहे मार्केट बढ़े या मार्केट घटे, कभी भी आपको लॉस नहीं होगा। चलिए इसको हम एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं और ये लाइव एंड प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है। सबसे पहले आप गूगल पर सर्च कीजिए Sensex चार्ट। अब आप Sensex चार्ट यहाँ स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये Sensex चार्ट हमारे सामने आ गया है, गूगल पे मैंने सर्च किया था। और यहाँ अगर हम मैक्स पर क्लिक करते हैं तो हमें 1981 से आज तक का Sensex चार्ट हमारे सामने आ जाएगा। तो एक बार हम पूरे चार्ट को स्टडी करते हैं कि कब मार्केट तेजी से बढ़ी, कब मार्केट रैंडमली बढ़ी, कब मार्केट गिरी, कब हमें बाय करना चाहिए था, कब हमें सेल करना चाहिए था। ठीक है, तो देखिए 2 जनवरी 1981 को जो Sensex था वो एक सौ छियालीस पॉइंट छह तीन, one four six point six three था। और उसके बाद 11 साल के अंदर ये जो Sensex है 2 मार्च उन्नीस सौ बानवे को तीन हज़ार आठ सौ उनसठ पॉइंट हो गया। मतलब 11 साल के समय में ऐसा नहीं है कि शेयर बाजार में कुछ नहीं हुआ, 11 साल तक शेयर बाजार थोड़ा बहुत बढ़ता रहा, घटता रहा, बढ़ता रहा, घटता रहा, बढ़ता रहा, घटता रहा, एक फ्लो के अंदर चलता रहा। लेकिन 11 साल बाद अचानक उसमें बहुत तेजी से वृद्धि आई और Sensex 3716 पॉइंट बढ़ गया। मतलब अगर हम इस ग्रोथ की बात करें तो 2543% ग्रोथ हो गया, 2543% ग्रोथ। मतलब यदि आपने एक सौ छियालीस रुपये लगाए होते 1981 में तो उन्नीस सौ बानवे आते आते वो तीन हज़ार आठ सौ सात सत्तर रुपये या साठ रुपये के आसपास हो जाते। अगर हम बात कर रहे हैं एक सौ छियालीस रुपये की, अगर आपने एक हज़ार रुपये लगाए होते तो उसी के मल्टीपल में आप देख लीजिए कितनी ग्रोथ यहाँ पर होने वाली थी। फिर 3 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे, मतलब 11 साल में Sensex 146 से बढ़कर तीन हज़ार आठ सौ उनसठ हुआ, लेकिन सिर्फ 13 महीने में Sensex फिर दोबारा गिर गया। क्योंकि Sensex बढ़ने के पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं, इन कारणों का हम अध्ययन करेंगे अगले आगे वाली क्लासेस में। अभी हम बात कर रहे हैं चार्ट के बारे में। तो हमारा Sensex 13 महीने के अंदर गिर के दो हज़ार एक सौ बानवे आ गया। पहले कितना था, तीन हज़ार आठ सौ उनसठ से दो हज़ार एक सौ बानवे आ गया, मतलब सोलह सौ उनसठ हमारा पॉइंट गिर गया, मतलब हमें 43% का यहां पर लॉस हुआ। फिर 14 साल और 7 महीने बाद, मतलब 3 दिसंबर 2007 को Sensex सीधा बढ़कर 2000 से 20,286 हुआ। फ्रेंड्स मैं बात कर रहा हूँ ना 14 साल, इस 14 साल में Share Market अच्छे से चलती रही, अप हुई डाउन हुई, अप हुई डाउन हुई, लोगों ने पैसा बनाया गंवाया, बनाया गंवाया। लेकिन 2008 में ना स्कैम हुआ, तो उस स्कैम में देखा गया कि बहुत सारा पैसा, मतलब एक तरह से स्पेकुलेशन की तरह लोगों का लुट गया। क्यों? लेकिन बहुत सारे लोगों ने बहुत अधिक पैसा बनाया भी, जिन्होंने long term के लिए इन्वेस्ट किया था उन्होंने बहुत पैसा बनाया। यहाँ पर 3 दिसंबर 2007 को जो Sensex था वो बीस हज़ार दो सौ छियासी पॉइंट पर पहुंच गया, मतलब अट्ठारह हज़ार चौरानवे पॉइंट बढ़ गया। अगर परसेंटेज में अगर हम इसको देखते हैं तो अठारह सौ आठ सौ पच्चीस परसेंट यहाँ पर हमारा जो Sensex था वो बढ़ गया। फाइन। और फिर क्या हुआ, 3 मार्च 2009 को एक साल और 3 महीने के बाद Sensex हमारा घटकर 20,286 से घटकर 9,708 आ गया, मतलब 10,578 पॉइंट्स की गिरावट देखी गई। कहने का मतलब है कि अगर किसी व्यक्ति ने यहां पर केवल एक डेढ़ साल के लिए पैसा इन्वेस्ट किया होता तो उसका पैसा बहुत तेजी से गिरता। बावन परसेंट का यहां पर लॉस हुआ। मतलब यदि आपने 2007 में दस हज़ार रुपये लगाए होते तो 2009 में वो लगभग 4,800 रुपये रह गए होते। लेकिन 1 सितंबर 2010 को Sensex में फिर तेजी से बढ़ोतरी हुई और वो बीस हज़ार दो सौ तिरसठ पर पहुंच गया, मतलब 10,555 पॉइंट बढ़ गया। कहने का मतलब है यदि आपने 3 मार्च 2009 को दस हज़ार रुपये लगाए होते तो यहाँ पर जो आपकी ग्रोथ थी वो 108% थी, मतलब आपके 20,000 से भी ज़्यादा रुपये वो हो जाने वाले थे। 2 दिसंबर 2011 को, मतलब एक साल और 3 महीने बाद Sensex फिर तेजी से गिरा, पंद्रह हज़ार एक सौ बासठ पर आकर यहाँ पर Sensex रुका, मतलब 4,817 पॉइंट की यहाँ गिरावट हुई, मतलब 23% का लॉस हुआ। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, वो मैं भी आपको बताऊंगा। बार बार आप देख रहे हैं Sensex गिर रहा है, पहले धीरे धीरे बढ़ रहा है, फिर एकदम तेजी से बढ़ रहा है, फिर नीचे डाउन जा रहा है, फिर तेजी से बढ़ रहा है, फिर डाउन जा रहा है, फिर कुछ समय स्टेबल रह रहा है। लेकिन पूरे ध्यान से अगर आप स्टडी करें, 1981 से Sensex कितनी भी बार बढ़ा हो, कितनी भी बार गिरा हो, आज की जो भी गिरावट की भी अवस्था होगी वहां पर भी Sensex आपको बढ़ा हुआ ही मिलेगा अगर आप कंपेयर करेंगे 1981 से। और 2 फरवरी 2015 को Sensex फिर तेजी से बढ़ा और ये पहुंच गया उनतीस हज़ार दो सौ पैंतीस, मतलब चौदह हज़ार तिहत्तर पॉइंट की बढ़ोतरी हुई, 92% की ग्रोथ आई। फाइन। और अगर हम समय देखेंगे तो केवल 4 साल और 2 महीने में। और 1 फरवरी 2016, मतलब ठीक एक साल बाद Sensex फिर तेजी से गिरा, उनतीस हज़ार दो सौ पैंतीस से गिरकर वो चला गया तेईस हज़ार दो पर, मतलब छह हज़ार दो सौ तैंतीस पॉइंट की गिरावट आई, 22% का यहाँ पर फिर दोबारा से लॉस हुआ। लेकिन अगर हम बात करते हैं 3 साल का जिन लोगों ने वेट किया, मतलब किसी ने अगर 1 फरवरी 2016 को इन्वेस्ट किया था और 2 दिसंबर 2019 तक उसने मार्केट में वेट किया, तो जो उसका तेईस हज़ार दो रुपये का Sensex था, पॉइंट था, वो बढ़कर इकतालीस हज़ार दो सौ तिरपन हो गया, मतलब अट्ठारह हज़ार दो सौ इक्यावन की यहाँ पर बढ़ोतरी हुई, मतलब 79% का प्रॉफिट यहाँ पर उन्होंने बुक किया। फिर एक बहुत बड़ा जलजला दोबारा से आया 21 दिसंबर 2019 को, जो शेयर मार्केट इकतालीस हज़ार दो सौ तिरपन तक पहुंची हुई थी, वो 2 मार्च 2020 को मतलब बहुत कम समय में वो मार्केट क्रैश हो गई और मार्केट क्रैश होने के बाद 29,235 तक आ गई, मतलब बारह हज़ार इक्यासी पॉइंट Sensex घट गया और 30% का लॉस हुआ। लेकिन अगर हम 2 मार्च 2020 को जो हमारा Sensex 29,235 गिर के हो गया था, मतलब बारह हज़ार इक्यासी पॉइंट की गिरावट आई थी, मतलब 30% की गिरावट आई थी, वो एकदम मार्केट में बूम आया और 3 मई 2021 को, मतलब एक सर, साल के समय में Sensex 50,557 तक पहुंच गया, 21,352 पॉइंट की बढ़ोतरी हुई, मतलब 72% का यहाँ पर आपको ग्रोथ मिला। फ्रेंड्स, मेरा कहने का उद्देश्य, अगर आप इस टोटल ग्राफ को देखेंगे 1981 से लेकर आज तक के ग्राफ को अगर आप देखेंगे तो इस पूरे ग्राफ में सबसे महत्वपूर्ण बात आपको क्या दिखेगी कि मार्केट बहुत लंबे समय तक स्टेबल चलती है, स्टेबल चलने के बाद एकदम उसमें तेजी से पीक आता है और एक तरह से मार्केट बबल के रूप में पहुंच जाती है और जैसी बबल ब्लास्ट होता है तो वापस मार्केट ड्रॉप होकर नीचे आ जाती है। लेकिन कभी भी मार्केट अपने फर्स्ट सिनेरियो से नीचे नहीं आई है, फर्स्ट लेवल से नीचे नहीं आई है, हमेशा उससे अप ही रही है। और इसमें अगर आपने, अगर हम इसको इस तरीके से कैलकुलेट करें कि अगर आपने 2 जनवरी 1981 को दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए होते और उसको आपने सिर्फ 11 साल के लिए छोड़ा होता तो उसमें पच्चीस सौ तिरतालीस परसेंट की ग्रोथ आई होती। उस समय आप बेचने के बाद थोड़ा सा वेट करते और 3 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को जो हमारा Sensex था वो इक्कीस सौ बानवे पर आया। मतलब इसी तरह से अगर आप देखेंगे ना तो आप देखेंगे कि बहुत बार ऐसी अपॉर्चुनिटी आई जहां पर बहुत पैसा हम स्टॉक मार्केट में बना सकते थे। वॉरेन बफे कहते हैं कि हमें when to buy, when to sell और when to hold का जो सिद्धांत है उसको फॉलो करना चाहिए। मतलब जब दुनिया खरीद रही है, मतलब हर व्यक्ति बाइंग की बात कर रहा है, हर व्यक्ति के शेयर मार्केट के चढ़ने की बात कर रहा है, तो वो राइट टाइम नहीं है बाइंग करने का। उस समय पर आप होल्ड कीजिए, आप रुकिए, सावधानी रखिए। And when the people are crying कि भैया शेयर मार्केट क्रैश हो गई है, अब सभी व्यक्तियों का पैसा डूब गया है, तो that is the right time to invest in stock market. तो यहाँ पर अगर हम पूरे फ्लो को देखेंगे तो समझ में आएगा कि अगर हमने लंबे समय के लिए इन्वेस्ट किया होता, मतलब अगर आपने 2 जनवरी 1981 को अगर पैसा इन्वेस्ट किया होता, दस हज़ार रुपये भी इन्वेस्ट किया होता, तो वो पैसा भी आज करोड़ों रुपए में होता। इसका मतलब शेयर मार्केट में या स्टॉक मार्केट में लॉन्ग टर्म में ही पैसा बनता है। एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको यहाँ पर और बताने वाला हूँ कि फ्रेंड्स ध्यान रखिए, यदि आपने अपनी मेहनत की कमाई को इन्वेस्ट किया है और वो मेहनत की कमाई एक बार ख़राब हो जाती है तो उसके घटने में जो परसेंटेज होता है वो इतना ज़्यादा नहीं होता, लेकिन उसको बढ़ाने का परसेंटेज बहुत ज़्यादा होता है। मैं एग्जांपल के माध्यम से आपको बताता हूँ। मान लीजिए आप सौ रुपये निवेश करते हैं और आपके सौ रुपये का जो शेयर है वो फिफ्टी परसेंट वैल्यू से डिग्रेड हो जाता है, घट जाता है, तो आपका अमाउंट कितना रह गया? फिफ्टी रुपी बैलेंस। लेकिन अब उस फिफ्टी रुपी को यदि आपको वापस हंड्रेड बनाना है तो आपको हंड्रेड परसेंट इनकम जनरेट करनी पड़ेगी। इसका मतलब लॉस होने पर हम जितना जितना हमारा शेयर प्राइस घट जाता है उसको वापस रिकवर करने में हमें उससे कई गुना ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है। सौ रुपये का शेयर यदि आपका दस रुपये का रह जाता है तो यहाँ पर जो गिरावट है वो 90 परसेंट की है, लेकिन उस दस रुपये को यदि वापस सौ रुपये करना है तो आपको 1000 परसेंट की ग्रोथ चाहिए। 1981 से 2021 तक के Sensex के इस चार्ट से आपको एक बात क्लियर हो गई होगी कि हमें अगर स्टॉक मार्केट में पैसा कमाना है और अपनी इन्वेस्टमेंट को बहुत अच्छी ग्रोथ तक ले जाना है तो हमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे कि किस तरह से हम किसी कंपनी की रेशोज़ को चेक करते हैं और कैसे किसी भी कंपनी के शेयर को बाय करने से पहले किस तरह से हम कंपैरिजन करते हैं कि कंपनी कौन सी बेस्ट है। लेकिन ध्यान रखिएगा, हम सेम इंडस्ट्री में ही कंपैरिजन करते हैं। मतलब अगर मैं आईटी इंडस्ट्री की बात करूं तो आईटी इंडस्ट्री की दो कंपनी का कंपैरिजन एक तरह के फार्मूलाज को देख के किया जा सकता है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की बात करूं तो ऑटोमोबाइल का कंपैरिजन ऑटोमोबाइल से ही होगा। और एक बात ध्यान रखिए, यदि आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टिंग की स्ट्रेटेजी को समझकर अपनी इन्वेस्टमेंट को बहुत अच्छे से ग्रो करना चाहते हैं तो इसकी पूरी सीरीज़ को ध्यान से देखिए। और यदि आपके मन में इस सीरीज़ से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं इस सीरीज़ की नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।